Hello everyone, welcome back my welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे आपके ग्रुप सी और डी के पदों के लिए आने वाली भर्ती को लेकर और सीईटी के बारे में। जैसा कि आपको पता है, सीईटी को लेकर कल एक नोटिस डाला गया था। अब इसमें इन्होंने खुद भी बोल दिया है, सीईटी के बाद लिखित परीक्षा में पचास फीसदी अंक लेना होगा अनिवार्य, मतलब ज़रूरी। सीईटी के बाद तैयार होगा आपका स्कोर, मतलब पहले ये सीईटी लेंगे, उसके बाद जो भी वैकेंसीज आएंगी अगर वो देना है तो 50% आपको अंक लेने होंगे। मान लो 100 नंबर का पेपर हो रहा है तो उससे 50 नंबर आपको लेने ही होंगे। आरक्षित पदों के लिए 40% अंक जरूरी है। 3 साल की वैलिडिटी होगी स्कोर बढ़ाने के लिए सीईटी में दोबारा भी बैठ सकेंगे। मतलब एक बार दे दिया, क्वालिफाई हो गया तो दोबारा भी दे सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि एक ही बार देना है, ठीक है। तो आपको पता है ग्रुप सी और डी के पद की जो भर्ती होगी भाई वो सीईटी के बेस पे होगी, कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के बेस पे होगी। अब देखते हैं दूसरा नोटिस। ये न्यूज़ तो हम सुबह ही कर चुके हैं। 3206 पदों की भर्ती पर लगी रोक हट गई है, हाईकोर्ट ने आदेश दे दिए हैं और आपकी ये भर्ती अब होगी। इसके बाद यहाँ पे क्या है, ये क्या लिखा हुआ है एक देखिए, सरकार ने पहले तय किए थे 10 अंक मेरिट वालों को मिलेंगे लाभ, इसीलिए कम की अंकों की सुविधा सीईटी की मेरिट के आधार पर किया जाएगा। group D के पदों पर युवाओं का चयन, ये नया नियम है। और अगर आपने फैमिली आईडी नहीं दी है तो देनी होगी दुगनी फीस। ग्रुप सी और डी पदों पर भर्ती के लिए कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा। परिवार पहचान पत्र बनवा चुके आवेदकों की तुलना में जिन्होंने पीपी नहीं बनवाई है तो रजिस्ट्रेशन के लिए दोगुनी फीस देनी पड़ेगी, मतलब यहाँ पर 500 की बजाय आपको 1000 रुपये देने पड़ेंगे। तृतीय श्रेणी की नौकरी मतलब सी ग्रुप की जो नौकरी है, पहले से 5 अंक का नियम है, तो आपको पता ही है ये सोशो इकोनॉमिक के पहले 10 अंक मिलते थे, लेकिन अब ये हटा दिए गए हैं, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, प्रदेश सरकार ने पिछले दिनों फैसला लिया कि जिस परिवार में कोई सरकारी नौकरी नहीं है, जिसके पिता नहीं है, कोई विडो है या शेड्यूल कास्ट के उम्मीदवार है, तो 5-5 अंकों का लाभ सा, सामाजिक आर्थिक मानदंड के आधार पर नौकरियों में दिया जाएगा, जो कुल मिलाकर चारों श्रेणियों के लिए 20 अंक बनते हैं। लेकिन यह नियम भी बनाया गया था कि एक, एक अभ्यर्थी 10 से ज़्यादा अंक की सुविधा नहीं ले सकता। सरकार ने थर्ड और फोर्थ ग्रुप की भर्ती के लिए होने वाले जो सीईटी टेस्ट है उसके लिए नियम शर्तें यहाँ पर अनुसूचित कर दी गई हैं, उनमें वह लाभ अधिकतम 5 अंक का कर दिया गया है। और यह जो भी ये पॉलिसी लगाई गई है, ये सारे आने वाली जो भी न्यू रिक्रूटमेंट है ना, उनके ऊपर यही लगेगी। जिन पर प्रक्रिया चल रही है उन पर ये नियम लागू नहीं होगा। मतलब अभी तक तो 10 ही मिलेंगे, लेकिन जो भर्तियां पहले निकली हैं और जिन पर प्रक्रिया चल रही है उनको तो 10 ही मिलेंगे। आने वाली जो भर्ती होगी उनके लिए 5 नंबर मिलेंगे, 10 नंबर नहीं मिलेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं कि तृतीय श्रेणी की नौकरियों के लिए पहले से 5 अंक का नियम था तो 5 अंक मिलेंगे यहाँ पर, और बाकी जो 10 अंक था भाई वो कर दिया है, हटा दिया है, उनको 5 अंक से अधिक का वेटेज नहीं देने की व्यवस्था पहले से अब group D के लिए भी इसे समान कर दिया गया है। group D और ग्रुप सी दोनों में 5-5 अंक मिलेंगे। ये थी आपकी ग्रुप सी और डी की भर्ती को लेकर अपडेट और जो आपका socio economic criteria को, को जो दस नंबर का झंझट था वो ख़त्म हो गया है, पाँच ही नंबर मिलेंगे अब यहाँ पे। So this is the official notification और I hope so कि आपके वीडियो पसंद आए। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.